बिश्मिल्ला रह्मान रहीम अस्लाम लेकुम हफ्ता चेटा और उसका दिन जोता है उमीद करती हों सब लोग हैर हैरियत से होंगे और अपना काम वक्त पर मुकम्मल कर रहे होंगे अच्छा हमारा उन्वान है मजमून नवेसी मकास्द हैं तल्बा पाकिस्तान के इलागों की खुशूर्ती पर मजमून लिख सकेंगे आप लोगोंने एक मजमून तख्रीक करना है आप लोग लिख सकते हैं मेरा प्यारा वतन पाकिस्तान की सिकाफ़त या आप लोग लिख सकते हैं पाकिस्तान के बजारों में रोनक ठीक है ये हमारा मकसद है उसके बाद हमारा काम्याबी का मैयार है के तल्बा 200 ता 250 अलफाज पर मुझतमिल मजबून खुशखद लिखें आप लोगों ने साफ सुधरे राइटिंग में मजबून लिखना है अच्छा मजबून लिखने के लिए एहम नकात मैं आपको बता देती हूं ताके जब आप मजबून लिखें तो आप लोगों कोई मसा ना हो पाकिस्तान की खुबसूरती सबसे पहले आप लोगों ने आवाज जो करना है तमहीज लिखनी है आप लोग उसमी लिखेंगे पाकिस्तान की खुबसूरती के हवाले से पाकिस्तान कैसे खुबसूरत है समबाद को ही ले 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 उसमें देखें किस खुबसूरती से उसको ग bitcoin रखराइना वहां पे सबसा के लखार देख लें द्रुखतों को देख लें पूलों को देख लें यानि के हर एक इलाका हर एक शहर हर पूरा पाकिसेन जो है वह बहुत ही जादा खुब्सूर्त है उसके बाद पाकिस्तान के खुब्सूर्गे। आप अपनी कसंद के भी लिख सकते हैं, कि पाकिस्तान के खुबसूरत आलाके कौन कोट से हैं ठीक है, इस्सलामबाद लिख दें, रवाग लिख दें रावलपिंटी लिख दें, वरवयर वरवयर जो आपको अच्छे लगते हैं, वरीभी लिख सकतेयां उसके बाद है सकाफ़त, सकाफ़त होता है कि किसी मुल्क के रस्म और वाज, ठीक है, तर्जे जिंदगी, रहन सहन के तरीके, आप वो सकाफ़त होती है, आप लोगों ने वो लिखना है कि किस तरह के रस्म और वाज है, हमारे रहन सहन किस तरह है लोगों का, किस तरह के कपड ही पेंते हैं किस त्रीके से जो है वह जिम्दी गुजाते हैं उसके बाद पाकिसतनि बाजारों की रोनव कुर फोरीडरी आ अब आध का पकिस्तान Cute इतनों की वहां निया भांता है और कि और ऐ contracी के अधार horizontal यह जारिए प्रिक करने कंद現在 porch आदेता हैं। कुम हमारे किस तरिके से रहती है , एक दूसरे का साथ रहती है और अपने मुल्क की हिफाज़त के लिए किसी भी हाद तक जा सकते है उसके बाद है हासले बहस आप ये पूरा मजबून लिख चुके हैं आप ने ये बताना है आप ने आपको इसमें से कौन सी बात अच्छी लगी या आप ये बता सकते हैं में में पॉइंट्स उसके आप दो तीन उठा के इसमें लिख सकते हैं या अपनी तरफ से भी अगर आप कोई बात लिखता जाते हैं तो भी इसमें लिखी जा सकती है आज की सरगर्मी है पाकिस्तान मेरा प्यारा वतन पर मजबून तहरीर करें ये असान तरीन टापिक है जो मैंने आप लोगों के लिए सेलेक्ट किया है आप लोग इस पे मजबून लिखेंगे और उसके बागात को पाकिस्तान में जो भी बागात हैं को डिसकास करें आप दुरखतों को डिसकास करें अलाकों को डिसकास करें और अपने वतन की खुबसूरती को डिसकस करें हर एक चीज़ को आप हर हवाले से डिसकस कर सकते हैं आप लोगोंने तमहीद लिखनी है नफसे मजमून लिखना है और एंड पे आके आपने हासले बहत इखताम यानि के आप ये सारी तीन मजमून को तीन हिसों में आप तकसीम करेंगे तमधीद, आवाज, नफसे मजमून और आखर पे आपने आके इखताम करना है और अच्छे तरीके से लिखना है हेडिंग्स नहीं देनी ये की पॉइंट्स आपको दिये हैं आप इनके मदद से मजमून अच्छे तरीके से लिख सकते हैं थैंक यू सो मच, अलाँ हाफिस